Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे insect sting and insect bite के बारे में। समझेंगे कि इंसेक्ट स्टिंग और Insect Bite क्या होता है, कितने टाइप्स के Insect Bite होते हैं और Insect Bite में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और इसमें क्या ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है, सारा कुछ आज के इस वीडियो में बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर समझते हैं कि एक्चुअल में इंसेक्ट स्टिंग्स या फिर Insect Bite क्या होता है। होता क्या है कि जब भी कोई Insect Bite करता है, जब भी हमारे बॉडी पर, हमारे स्किन में कोई Insect Bite करता है, तब वहाँ पर क्या होता है कि जो स्किन होती है वो पंचर हो जाती है। जब भी कोई Insect Bite करता है तो जो स्किन होती है वो पंचर हो जाती है। स्किन पंचर होने के कारण वहाँ पर एक वुंड क्रिएट हो जाता है। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो बाइट करते हैं और कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो स्टिंग करते हैं। इस स्टिंग का मतलब यहाँ पर हम हिंदी में कह सकते हैं डंक मारना। कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो बाइट करते हैं यानी काटते हैं, और कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो स्टिंग करते हैं यानी कि डंक मारते हैं। आपने अपने एरिए में, अपने घर के आसपास कई बार देखा होगा कि जो इंसेक्ट होते हैं कई सारे टाइप्स के होते हैं। अब होता क्या है कि जब भी कोई Insect Bite करता है या फिर इंसेक्ट स्टिंग करता है, तब वो जो है बाइट करते समय वेनम इंजेक्ट करता है। ठीक है, जब भी कोई Insect Bite करता है या फिर स्टिंग करता है तब उस टाइम पर वुंड के अंदर वेनम को इंजेक्ट कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पर जब भी कोई Insect Bite करता है तब उस टाइम पर क्या होता है कि वो कुछ सलाइवा रिलीज़ करता है। वो जो सलाइवा है वो स्किन के अंदर इंजेक्ट कर देता है, कह सकते हैं वुंड के अंदर इंजेक्ट कर देता है, और उस सलाइवा में ही वेनम प्रेजेंट होता है। अब ये जब वेनम स्किन के अंदर जाता है, जिस जगह पर बाइट करता है इंसेक्ट, उस जगह पर क्या होता है, रेडनेस देखने को मिलती है, स्वेलिंग देखने को मिलती है और कुछ ब्लिस्टर्स देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ पेशेंट में इरिटेशन देखने को मिलती है। ओके, जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में भी देख सकते हो, कई टाइप के इंसेक्ट होते हैं और अलग-अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं।
अब बात करते हैं टाइप्स की कि भाई जो Insect Bite होता है कितने टाइप्स का होता है। गाइस यहाँ पर जो इंसेक्ट है कई सारे टाइप्स के होते हैं, तो इसलिए जो Insect Bite है वो भी कई टाइप का होता है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट Insect Bite है वो है मॉस्क्यूटो, ठीक है। तो यहाँ पर जो मॉस्क्यूटो होते हैं, ये जब मॉस्क्यूटो बाइट करते हैं तब उस टाइम पर क्या होता है, स्किन के ऊपर स्मॉल पेप्यूल्स देखने को मिलते हैं। जब भी मॉस्क्यूटो बाइट करता है, आपने अपने एरिए में, अपने घर के आसपास मॉस्क्यूटोज़ को तो देखा ही होगा, बहुत ही कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मॉस्क्यूटो है ये एक बहुत ही कॉमन इंसेक्ट है। तो जब भी मॉस्क्यूटो बाइट करता है तो स्किन पर स्मॉल पेप्यूल्स देखने को मिलते हैं। पेप्यूल्स का मतलब हम कह सकते हैं कि स्मॉल रेसेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो स्मॉल पेप्यूल्स होते हैं इनमें बहुत ज़्यादा ईचिंग देखने को मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर जो टाइप है वो है आपका हॉर्स फ्लाइज। जो हॉर्स फ्लाइज होती हैं ये एक टाइप की फ्लाइज होती हैं। ये जब बाइट करती हैं तो बहुत ही पेनफुल होता है। जो हॉर्स फ्लाइज होती हैं ये जब बाइट करती हैं तो काफ़ी पेशेंट में पेन होता है, पेनफुल बाइट होता है इनका। इसके साथ साथ पेशेंट में जो है जिस जगह पर हॉर्स फ्लाई बाइट करती है उसके अराउंड में जो है एक वुंड टाइप का बन जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ जो पेशेंट होता है वहाँ पर पेशेंट जो होता है वो अर्टिकेरिया एक्सपीरियंस करता है। अर्टिकेरिया जो है ये एक स्किन की प्रॉब्लम है जिसमें स्किन रेसेस वगैरह देखने को मिलते हैं और कुछ एलर्जिक रिएक्शन देखने को पेशेंट में मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर जो Insect Bite का टाइप है वो है आपका बेड बग्स। बेड बग्स को अगर हिंदी में बात करें, हिंदी में बोलें तो कह सकते हैं खटमल, ठीक है। तो आपने घरों में खटमल देखा होगा। ये एक्चुअली जो रूरल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर बेड बग्स ज़्यादा पाए जाते हैं। तो जो बेड बग्स होते हैं ये जो है इनका जो बाइट होता है ये एक्चुअली पेनफुल नहीं होता है, not usual painful. जो बेड बग्स का बाइट होता है ये पेनफुल नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो टाइप है वो है टिक्स और अगला है माइट्स। तो अगर टिक्स की यहाँ पर बात करें तो जो टिक्स होता है ये भी एक टाइप के इंसेक्ट होता है। जो टिक्स होता है ये भी एक टाइप का इंसेक्ट होता है जिनके बाइट करने पर कोई भी पेन नहीं होता है। टिक्स का जो बाइट होता है ये पेनफुल नहीं होता है। इसके साथ साथ जब टिक्स बाइट करता है तब उस एरिए में रेड कलर का लंप डेवलप हो जाता है, लंप देखने को मिलता है।
और ये जो लंप होता है, लंप जब डेवलप होता है तो उसके जिस जगह पर टिक्स बाइट करता है वहाँ पर स्वेलिंग देखने को मिलती है, पेशेंट में ईचिंग देखने को मिलेगी और ब्लिस्टर्स देखने को मिलेंगे और ब्रूसिंग देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट यहाँ पर जो टाइप है वो है माइट्स। जो माइट्स होते हैं ये भी एक टाइप के इंसेक्ट होते हैं। ये क्या करते हैं, ये जब भी बाइट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ईचिंग देखने को मिलती है और स्किन पर लम्प्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ जो है ब्लिस्टर्स देखने को मिलते हैं। ओके, अब बात करते हैं सिम्टम्स की कि भाई जो insect bite होता है या फिर इंसेक्ट स्टिंग होता है उसमें क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। अगर insect bite के सिम्टम्स की बात करें तो इसमें कई सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। जिस एरिया में इंसेक्ट बाइट करता है वहाँ पर पेन देखने को मिलेगा, पेशेंट में स्वेलिंग देखने को मिलेगी, रेडनेस देखने को मिलेगी और ईचिंग देखने को मिलेगी। ओके, इसके साथ साथ जो पेशेंट होगा वो सीवियर एलर्जिक रिएक्शन को भी एक्सपीरियंस कर सकता है। उसमें सीवियर एलर्जिक रिएक्शन या फिर माइल्ड एलर्जिक रिएक्शन भी देखने को मिल सकती है, जिसको एनाफिलेक्सिस बोलते हैं। ठीक है, जब भी एलर्जिक रिएक्शन, जब भी सीवियर एलर्जिक रिएक्शन होती है तब उसको हम लोग एनाफिलेक्सिस मेडिकल टर्म में बोलते हैं। इसके साथ साथ जब भी सीवियर एलर्जिक रिएक्शन होगी पेशेंट में तब उसी टाइम पर वीजिंग साउंड देखने को मिलेगी, पेशेंट में शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ देखने को मिलेगी और पेशेंट में जो है, जो पेशेंट है वो अनकॉन्शियस हो सकता है। इसके साथ साथ सीवियर एलर्जिक रिएक्शन यानी एनाफिलेक्सिस में पेशेंट की कई बार अंडर थर्टी मिनट में डेथ भी हो जाती है। तो जो एनाफिलेक्सिस रिएक्शन होती है ये बहुत ही डेंजरस होती है। इसके साथ साथ पेशेंट में पिंपल्स देखने को मिलेंगे लाइक सोर। ओके, तो ये सिम्टम्स हैं जो आपको insect bite में एक पेशेंट में देखने को मिलेंगे। अगर ट्रीटमेंट की बात करें कि भाई insect bite में क्या ट्रीटमेंट पेशेंट को प्रोवाइड किया जाता है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो रिएक्शन है वो अगर माइल्ड है, अगर एलर्जिक रिएक्शन माइल्ड है, माइल्ड ईचिंग हो रही है, तो उस टाइम पर क्या करना है, सबसे पहले जो स्टिंजर है यानी जो बाइट, जो भी इंसेक्ट बाइट कर रहा है, जो भी डंक मार रहा है, उसको जो है फर्स्टली जो है रिमूव करना है। उसके बाद क्या करना है कि जो स्टिंजर है यानी जो डंक मार रहा है, जो भी इंसेक्ट, उसको जो है कंटिन्यूसली जब भी जब भी insect bite करता है तो वो कंटिन्यूसली जो है वेनम को पंप करते रहता है, कंटिन्यूसली स्किन के अंदर वेनम को इंजेक्ट करता रहता है। इसलिए जो है सबसे पहले इंसेक्ट को रिमूव करना बहुत ही ज़रूरी है।
नेक्स्ट क्या करना है, अगर जो इंसेक्ट है वो रिमूव नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है कि कोई अगर कोई शार्प ऑब्जेक्ट आपके पास है, ठीक है, अगर जैसे कि नाइफ़ है तो उस नाइफ़ का यूज़ करके या फिर कोई भी अगर धारदार कोई भी अगर शार्प ऑब्जेक्ट है तो उसका यूज़ करके आप उस स्टिंजर को रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, जो पेशेंट है जिस जगह पर बाइट हुआ है वहाँ पर प्रेशर अप्लाई करना है, ठीक है, उस उस जगह पर प्रेशर अप्लाई करना है, जो भी स्टिंजर है उसको रिमूव करना है, ठीक है। स्किन पर प्रेशर अप्लाई करके या फिर स्क्रैप करके उस स्ट्रिंजर को रिमूव करना है। कई बार क्या होता है कि अगर हिंदी में बोलें तो जो डंक होता है वो बाइट करते समय क्या होता है उसी के अंदर रह जाता है, स्किन के अंदर फंस जाता है, तो उस स्टिंजर को रिमूव करना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसको रिमूव करने के लिए स्किन पर प्रेशर या फिर स्क्रैप करना होगा। नेक्स्ट क्या करना है कि नेक्स्ट अगर ट्रीटमेंट की यहाँ पर बात करें तो जिस साइट पर Insect Bite किया है उस एरिए को क्लीन करना है, उसके बाद उस एरिए को डिसइनफेक्टेंट करना है और उस एरिए पर आइस और कोल्ड पैक अप्लाई करना है, जिससे क्या होगा, पेन और स्वेलिंग रिड्यूस होगी। पेन और स्वेलिंग को रिड्यूस करने के लिए आइस या फिर कोल्ड पैक को अप्लाई करना है और एरिए को क्लीन कर क्लीन करना है और उसको डिसइनफेक्टेंट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें मेडिकेशन की, यहाँ पर बात करें तो पेशेंट में टॉपिकल कई सारी टॉपिकल स्टेरॉइड्स क्रीम आती हैं जिनको स्किन पर अप्लाई किया जाता है, ठीक है। कैलामाइन लोशन का भी यूज़ किया जाता है। और अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो सबसे पहले क्या होता है, Insect Bite में क्या होता है कि पेशेंट में जो ईचिंग देखने को मिलता है, जो ईचिंग है ये सिम्टम बहुत ही कॉमन है। तो सबसे पहले पेशेंट में ईचिंग को प्रिवेंट करना है। ईचिंग को प्रिवेंट करने के लिए क्या कर सकते हैं, कई सारे ओरल या फिर टॉपिकल एंटीहिस्टामाइन ड्रग्स आते हैं उनको एडमिनिस्टर करना है, कैलामाइन लोशन का यूज़ करना है, ठीक है, या फिर कई सारे टॉपिकल लोकल एनेस्थेटिक एजेंट्स आते हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ईचिंग को कम करने के लिए एंटीहिस्टामाइन, कैलामाइन कैलामाइन लोशन या फिर एनेस्थेटिक एजेंट्स का यूज़ किया जाता है। अगर सीवियर पेन हो रहा है और स्वेलिंग है तब उस टाइम पर कुछ पेन किलर्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप पैरासीटामॉल ले सकते हैं या फिर आइबुप्रोफेन ले सकते हैं। ये जो ड्रग्स हैं पैरासीटामॉल, आइबुप्रोफेन, ये पेन को रिलीव करेंगे, स्वेलिंग को रिलीव करेंगे, क्योंकि ये जो हैं ये एक N S A I D drug हैं।
अब बात कर लेते हैं लास्ट में प्रिवेंशन की कि भाई Insect Bite या फिर इंसेक्ट स्टिंग को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, परफ्यूम को अवॉइड करना है और ब्राइट कलर क्लोथ्स को अवॉइड करना है, क्योंकि अगर आप परफ्यूम का यूज़ करते हैं या फिर ब्राइट कलर के क्लोथ्स यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है, जो स्टिंग्स होते हैं ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, जिसकी वजह से जो है वो बाइट कर सकते हैं। नेक्स्ट है control odour and picnics garbage area. आप जो है पिकनिक्स को अवॉइड करें, कंट्रोल करें, ऑर्डर को कंट्रोल करें, गार्बेज को कंट्रोल करें। इन चीज़ों से क्या होता है, जो इंसेक्ट होते हैं वो ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे तो बाइट करने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, डिस्ट्रॉय और relocate hives and nest close to the home. यहाँ पर होता है हैवीज और नेस्ट का मतलब यहाँ पर क्या है कि जो चिड़ियों के घोंसले होते हैं जिनमें चिड़िया रहती हैं या फिर कोई इंसेक्ट रहता है या फिर घरों के आसपास क्या होता है छत्ते लगे हुए होते हैं, तो उन चीज़ों को डिस्ट्रॉय करना है या फिर री रीलोकेट करना है, उनको घर से जो है दूर रखना है उन चीज़ों को, तो इससे भी आप जो है Insect Bite से प्रिवेंट हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, don't leave pools of stagnating water as these attract mosquitoes. क्या होता है कि जो पूल होते हैं होम के अराउंड में पूल हो सकता है, तब उस टाइम पर क्या होता है जो पूल होते हैं वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पानी का भराव होता है, वाटर का भराव होता है, तब वहाँ पर मॉस्किटो ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, तो जो है पानी को भरने से आप प्रिवेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंसेक्ट रिपेलिंग डिवाइसेस, कई सारी इलेक्ट्रिक डिवाइसेस आती हैं जो इंसेक्ट को इंसेक्ट को बाइट करने से प्रिवेंट कर सकती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, cover all parts of the body clothing, hat, socks and gloves. आपको uh, अपनी बॉडी को कवर करना है, कवर रखना है क्लोथ से, हेड से, सॉक एंड ग्लव्स का यूज़ करना है। इसके साथ साथ अपनी पर्सनल जो हाइजीन है उसको मेंटेन करना है, हाउस होल्ड हाइजीन को मेंटेन करना है। नेक्स्ट क्या है, those containing di di ethyl di ethyl toluamide are most effective. ये जो है ये एक टाइप का इंसेक्टिसाइड होता है, तो इसका भी यूज़ करके आप Insect Bite को प्रिवेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर थायामीन का यूज़ किया जाता है जो विटामिन बी वन होता है, इसको भी जो है सिस्टमिक इंसेक्ट रिपेलेंट में यूज़ किया जाता है। ओके, तो ये था जो है आज का छोटा सा topic insect bite and sting. I hope आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहते हैं। अगर आपको नोट्स या पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल से इस पीडीएफ नोट्स को बहुत ही ईजिली आप डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, so thank you so much for the watching.